ये है दिल्ली दर्पण।
श्रद्धा व आस्था के साथ मनाया गया pongal पर्व, माता को खुश करने के लिए जलते अंगारों पर चले भक्त। दक्षिणी राज्य का पर्व pongal राजधानी Delhi में भी श्रद्धा व आस्था के साथ मनाया गया। ग्यारह दिनों तक चलने वाले इस पर्व में श्रद्धालुओं ने श्रद्धा भाव से अलग अलग तरीकों से इस पर्व को मनाया। दक्षिणी भारत के प्रसिद्ध पर्व pongal का उल्लास Delhi के शकूरपुर में भी दिखा। यहाँ भी लोगों ने माता मारियम्मन की पूजा की। इन्हें माता शीतला का रूप माना जाता है।
दक्षिण भारत के निवासी हैं। हम यहाँ शकूरपुर में सैंतालीस साल से बसे हुए हैं और ये उनसठ इयर्स में ये फेस्टिवल pongal मनाया जाता है। इसमें अग्नि में चलते हैं जो उपवास रखते हैं और बीस तीस फुट के सरिया जो है माता के मन्नत से मांग के जो पूरी हो जाती है, इसलिए वो त्रिशूल वगैरह लगाते हैं। बहुत ही शक्तिशाली शीतला माता मंदिर है और ये हमारे शकूरपुर के अलावा पूरे Delhi में जितने भी लोग बसे हुए हैं हमारे ये विशेष पूजा में शामिल होने के लिए बहुत दूर दूर से आते हैं।
लोगों ने लोक आस्था के इस पर्व में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। लोक आस्था के इस पर्व में जिनकी मन्नत पूरी हो जाती है वह पुरुष गाल के आर पार पच्चीस फुट का त्रिशूल लगा लेते हैं, जिसके बाद दहकते अंगारों पर चलकर माता के सामने नतमस्तक होते हैं। श्रद्धालुओं में धारणा है कि ऐसा करने से माता खुश होती हैं।
मारी अम्मा का इतना शक्ति है, हर साल बढ़ते जा रहे हैं। जितना आपके बार त्रिशूल का पंद्रह पंद्रह फीट वाला त्रिशूल लगा के इतना हिसाब से जा रहे हैं, आग में आग में चल रहे हैं, इतना बढ़िया चल रहे हैं बाबू, सब उनकी शक्ति है, अम्मा की शक्ति है। और दिन पे दिन लोग बढ़ते जा रहे हैं, इतना भीड़ होते जा रहे हैं, ये अम्मा की शक्ति है।
कौशल्या ने बताया कि pongal पर्व ग्यारह दिनों तक चलता है। इसमें लोग माता मारियम्मन की पूजा करते हैं, जो शीतला माता का रूप मानी जाती हैं। pongal पर्व खासकर अप्रैल में मनाया जाता है।
बहुत अच्छा लगा। हर साल हम लोग ऐसे सब लोग जो रिलेटिव है सब मिलके बहुत उल्लास से बहुत खुशी से मनाते हैं। आ, त्रिशूल का जो होता है बहुत ही अच्छा यहाँ, हाँ नंगे पैर में और भक्ति भावना से बहुत ही अच्छा मा, माता रानी का ये त्यौहार होता है। सब लोग बहुत खुश होते हैं और बहुत ही एक दूसरे के मिलकर और ज़्यादा उनको अच्छा लगता है।
ये आस्था और भगवान के प्रति विश्वास ही तो है जिससे भक्त किसी भी हद तक चले जाने को तैयार होते हैं और माँ को खुश करने के लिए कुछ भी करते हैं, चाहे जलते अंगारों पर चलना पड़े या फिर कुछ और। द्वारका से दिल्ली दर्पण टीवी के लिए मारीदास की रिपोर्ट।
लेटेस्ट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिर लॉग ऑन करें W W W dot Delhi Darpan T V dot com. खबरों की कवरेज और विज्ञापनों के लिए संपर्क करें इस नंबर पर।